जय हिंद साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं वीडियो लूँगा SSC GD के जो ज्वाइनिंग के समय कितने डॉक्यूमेंट लगेगा और क्या-क्या ज्वाइनिंग के समय डॉक्यूमेंट चेक किया जाता है और क्या-क्या ले जाना है, आप लोग का डिटेल के साथ दिखाने जा रहा हूँ। तो चलो दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो जो इस चैनल पे जुड़े हैं ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और वीडियो अच्छे लगे तो अपने दोस्तों का ज़रूर शेयर करना। तो देखते हैं जो ज्वाइनिंग के टाइम क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगता है। तो पहले आप लोग देखिए SSC GD 2022 और 23 joining time documents. तो पहले एक नंबर में जो लिखा हूँ तो क्या है, एनओसी। तो एनओसी आप लोग कहाँ से आप पा सकते हैं? तो देखिए एनओसी, इसका मतलब है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। ये मिलता है पुलिस स्टेशन में, ठीक है। पुलिस स्टेशन आप लोग जाकर अब निज निज इलाका का जो पुलिस स्टेशन होता है, थाना होता है, उसमें आप लोग जाकर ले लेना, उसमें बड़े बाबू का सही करा लेना, ठीक है, सिग्नेचर। उसके बाद सर्टिफिकेट ऑफ करेक्टर, तो आप लोग करेक्टर सर्टिफिकेट लेना, जाति प्रमाण पत्र ले लेना। उसके बाद डोमिसियल सर्टिफिकेट जो आप लोग ऑनलाइन से अप्लाई कर कर ले सकते हैं। जो मेडिकल के समय डोमिसियल सर्टिफिकेट लिए गए थे वो नहीं लगेगा, वो रिजेक्ट कर देगा। आप लोग दो तीन दिन में हो जाता है, आप लोग ज़रूर अप्लाई कर लेना डोमिसियल डोमिसाइल सर्टिफिकेट। उसके बाद चार नंबर में क्या है, S C S T, S C S C format central level का कराना होगा, ठीक है। जो एस सी होता है स्टेट लेवल का, उसको क्या करना है, वीडियो ऑफिस में, एस डी ओ ऑफिस में जाकर आप लोग उसे सेंट्रल लेवल में कराना होगा इस अपना जो सर्टिफिकेट होता है। उसके बाद पैन कार्ड ज़रूर ले जाना है, पैन कार्ड ज़रूर लगेगा। आप पैन कार्ड बिना नहीं होगा, पैन कार्ड ज़रूर चेक कराया जाएगा। जिसका नहीं है ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। छः नंबर में क्या है, ऑल डीवी डॉक्यूमेंट्स। तो आप जो मेडिकल के समय टाइम जो आप में जितने भी डॉक्यूमेंट आपका देखा गया था, चेक किया गया था, वो डॉक्यूमेंट ज़रूर ले जाना है। जैसे कि मार्कशीट से एडमिट कार्ड टेंथ लेवल का, आप लोग ज़रूर वो सब डॉक्यूमेंट ले जाइए। तो सात नंबर में क्या है, बैंक पासबुक। तो बैंक किसी भी नेशनल बैंक का आप पासबुक बनाकर ले जा सकते हो। उसके बाद एसबीआई और पी पीएनबी, ये दो अच्छे बैंक है, इससे होगा तो बहुत अच्छा होगा, इस तो ज़रूर ले जाना है। तो उसके बाद एटीएम ज़रूर बना लेना है एसबीआई का, बा पीएनबी का। तो मेरा दोस्त 2021 में क्या क्या उसे पूछा गया था, डॉक्यूमेंट लिया गया था, तो उससे हम लोग जानते हैं। तो चलो नेक्स्ट उसके वीडियो में ज़रूर दिखाते हैं जो क्या क्या वो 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 खुद वीडियो बनाए हैं, ज़रूर देख लीजिए वो वीडियो। तो चलो दिखाते हैं।
तो दोस्तों आपको सबसे पहले आपको एनओसी बनाना होगा, ठीक है। जबकि आप जब कैरेक्टर चरित्र प्रमाण पत्र जब बना बनाने जाएंगे उस टाइम आपको एनओसी देखा जाएगा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। जो आपको पुलिस स्टेशन में कोई एफआईआर तो नहीं है तभी आपको चरित्र प्रमाण पत्र में सिग्नेचर देगा। तो आपको एनओसी बनाना है, आपको पुलिस स्टेशन जाना है और किसी भी पुलिस स्टेशन का क्लर्क का व एसआई का बोलना है कि मुझे एनओसी बनाना है, ठीक है, आपको बनाकर दे देगा। तो ये सबसे पहला आपको बनाना होगा, ठीक है। ये आपको लेटर में कहीं भी नहीं लिखा है पर आपको ये लगेगा, ठीक है, जब करेक्टर सर्टिफिकेट बनाएगा तब लगेगा, ठीक है दोस्तों। दूसरा चरित्र प्रमाण पत्र, ठीक है, दूसरा आपको होगा चरित्र प्रमाण पत्र किस तरह बनाए, ठीक है। तो आपको सबसे नज़दीकी जाना होगा, आपका गेजेटेड ऑफिसर का सिग्नेचर लगेगा। आपको नज़दीकी सबसे पहले आपको ऊपर वाला साइन कराना होगा। आप यहाँ देख ही रहे होंगे गेजेटेड ऑफिसर आपको ऊपर वाला में आप तो कॉलेज का प्रिंसिपल या तो आपको बीडीओ को सिग्नेचर करा लेना है और सील मारा लेना है, आपको डेट और सील मार देगा। उसके बाद आपको गेजेटेड ऑफिसर आपको एक ग्रुप वाला से नीचे सिग्नेचर कराना है और सील माराना है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या तो आप सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के नीचे सील माराना है। आपको ऊपर वाला देखेगा तभी आपको नीचे ये साइन करेगा, ठीक है दोस्तों। और कैरेक्टर सर्टिफिकेट का वैलिडिटी रहता है सिक्स मंथ्स, वो वही आपको फिलअप कर देगा, आपको कुछ नहीं फिलअप करना है। और ये आपको बनाने में कम से कम दो तीन दिन लग जाएगा, ठीक है। इसके साथ डॉक्यूमेंट्स क्या क्या देना है, वोटर कार्ड, आधार कार्ड और एनओसी, जो no objection certificate police station से आपने उठाया वो, ठीक है। उसके बाद ही आपको सिग्नेचर कर देगा और आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट दे देगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आ जाते हैं डोमिसाइल आपको लगेगा, ठीक है। आप न्यू वाला न्यू बना ले, जो मेडिकल के टाइम था वो नहीं चलेगा, ठीक है। आपको न्यू बनाना होगा। आपको डोमिसाइल हर स्टेट का अलग अलग से बनता है, वेस्ट बंगाल का ऑनलाइन से बनता है और अदर स्टेट का मुझे पता नहीं है, तो जो भी जैसे बनता है आप बना लो डोमिसाइल, ठीक है। जाति निवास पत्र ये भी लगने लगेगा आपको। और जो नहीं बन पाता है तो आपको जो मेडिकल का टाइम जो दिया थे जाति निवास, वो से काम चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद फॉर्मेट सर्टिफिकेट बनाना है एससी और एसटी का, ठीक है। वही सेम है आपको जो एससी एसटी है हर स्टेट का, तो केंद्रीय सर केंद्रीय सरकार का जो एससी फॉर्मेट रहता है वो आपको बनाना होगा। डॉक्यूमेंट सेम आपको वही चीज़ देना है, इसमें वोटर कार्ड देना है, आधार कार्ड, आपको वोटर कार्ड देना है, आधार कार्ड और एक नोटिस लिखना है, ठीक है, और दे देना है, आपको एक दो दिन में मिल जाएगा। आपको ये भी लगने वाला है जो एसटी और एससी से हैं, ठीक है, और ओबीसी वाला के अलग से कैरेक्टर सर्टिफिकेट इसी तरह सेम बनता है। तो ठीक है दोस्तों, आप इस चैनल पर नए हो तो ज़रूर दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हर SSC GD new candidate के हेल्प मिलने वाला है।